Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का Hindi MIRROR पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं, वैसे तो आपके जो लास्ट ईयर के पेपर हैं, BA third year के हिंदी के लास्ट ईयर के पेपर लेकर आए हैं, लेकिन उससे पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना जो कि स्टूडेंट्स काफ़ी टाइम से हमसे पूछ रहे थे, उससे संबंधित आपके लिए जानकारी है। तो आपको बता देते हैं कि अगर आप तक अभी तक बुक नहीं पहुंची, क्योंकि एग्ज़ाम आपके आ चुके हैं ट्वेंटी सेवन से, तो अगर अभी तक बुक आपको नहीं मिली है तो ये BOOK DISTRIBUTION का हेल्पलाइन नंबर यूनिवर्सिटी ने जारी किया है और जिसका टाइमिंग आप रहेगा इसमें 10 बजे से लेकर 5 बजे तक, Monday to Saturday, Sunday off रहेगा। तो आप BOOK DISTRIBUTION की हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। यहाँ आपको बता देते हैं, यहाँ पर नेम भी है साथ में इन्होंने दिए हैं और आपका जो है जगह का नाम भी दे दिया और फ़ोन नंबर भी इन्होंने दे दिया कि आप कहाँ अपना फ़ोन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मिस्टर नरेंद्र भंडारी, पौड़ी एंड उत्तरकाशी के अगर स्टूडेंट्स हैं तो वो इस फ़ोन नंबर पर फ़ोन करके अपना जो है बुक के बारे में हेल्पलाइन पर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर योगेश मिश्रा, देहरादून एंड पिथौरागढ़। देहरादून पिथौरागढ़ का जो सेंटर के स्टूडेंट्स हैं वो इस फ़ोन नंबर पर अपना पूछ सकते हैं बुक के बारे में कि उनकी बुक कब तक पहुँचेगी या फिर सेंटर से ही जाकर आपको कलेक्ट करनी है। अब आगे है यहाँ पर पंकज बिष्ट, रुड़की एंड रानीखेत। तो इस नंबर पर आप फ़ोन करके अपना पूछ सकते हैं कि आपका बुक का क्या चल रहा है, आपको सेंटर से लेनी है या फिर आपकी ऑनलाइन या फिर आपके घर पर ही आएंगी। फिर आके अपना आपका है कोमल पवार, सॉरी कमल पवार, यहाँ पर हल्द्वानी एंड बागेश्वर। आप इस फ़ोन नंबर पर अपना पूछ सकते हैं बुक के बारे में, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर है पूरन लाल शाह। तो इनका जो सेंटर है model study centre and daily issues, ठीक है। तो इस फ़ोन नंबर पर आप जाकर अपना पूछ सकते हैं। तो इस प्रकार से ये आपके मेल भी है, आप मेल भी अपनी डाल सकते हैं और एक इनका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिया गया है, इस पर भी आप फ़ोन कर सकते हैं। तो अब जिन स्टूडेंट्स को जो है उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के बुक डिस्ट्रीब्यू बुक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो फ़ोन नंबर भी है, जगह का नाम भी है, तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। क्योंकि ट्वेंटी सेवन से आपके एग्ज़ाम है तो आपके पास जो है बुक होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना बुक के आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। चलिए अब हम आपको कराते हैं आपका जो 301 और 302 पेपर है लास्ट ईयर, यानी कि 2022 में जो पेपर आया था हिंदी का, हिंदी का पेपर जो आया था फर्स्ट पेपर और आपका यहाँ पर 302, ठीक है। चलिए बता देते हैं इनके बारे में।
तो ये देखिए आपका बी एच ए एल तीन सौ एक हिंदी साहित्य का इतिहास सब काव्यशास्त्र आपके पेपर का नाम है, बैचलर ऑफ आर्ट्स बी ए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थर्ड ईयर एग्जामिनेशन 2022 जो कि जून में हुए थे, ठीक है, दिसंबर का तो नहीं है, ये 2022 के जून का है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं ये जो पैटर्न आता है, पैटर्न इनका सेम ही रहता है कि जो आपके 80, क्योंकि 20 नंबर के आपके असाइनमेंट होते हैं, वैसे अब 30 नंबर के होने लगे हैं, लेकिन जो बी ए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके 30 नंबर के हो रहे हैं, लेकिन आपके 20 के होते तो आपका 80 नंबर का पेपर आता है। और ये दो खंडों में विभक्त होता है, क और ख, जिसमें से प्रत्येक खंड के आपको आंसर देने होते हैं। खंड क में से आपको पाँच दीर्घोत्तरीय प्रश्न दिए जाते हैं, जिसमें से आपको 20 प्रश्न के अंक निर्धारित हैं, लेकिन आपको केवल दो ही प्रश्न करने होते हैं। इस प्रकार से आपके 40 नंबर बनते हैं। तो पहला तो देखिए पहली यूनिट में से ही है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन परंपरा का सविस्तार बताइए। तो ये अगर आपको प्रश्न पढ़ना है तो बुक में से आप इसको तैयार कर सकते हैं अपनी। हिंदी हिंदी साहित्य आदिकाल के उद्भव और विकास को बताते हुए आदिकाल के नामकरण की समस्या, ये भी आपका फर्स्ट यूनिट में से ही है। फिर आपका भक्ति आंदोलन के उदय विकास का विस्तृत व्याख्या कीजिए। अगर आप ये वाला देखना चाहते हैं तो बीए की जो हमारे एस डी एस यू की प्लेलिस्ट बनी हुई है बीए फर्स्ट सेम की, वहाँ भी ये टॉपिक है, वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय काव्य शास्त्र के प्रमुख सिद्धांतों का परिचय देते हुए अलंकार अथवा ध्वनि सिद्धांत की समीक्षा कीजिए, ये आपकी बुक में से ही आपको तैयार करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका पाश्चात्य साहित्य शास्त्र की परंपरा का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो ये प्रश्न पांच प्रश्न हैं और पांच प्रश्न में से मुझे लगता है आपको फर्स्ट प्रश्न और सेकंड साथ में आपको भारतीय काव्यशास्त्र और पाश्चात्य शास्त्र को अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न हमेशा बनते हैं। नेक्स्ट खंड ख में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए दस नंबर दिए जाते हैं, लेकिन आपको केवल चार करने होते हैं, काफ़ी ऑप्शंस होते हैं, आठ प्रश्न में से चार कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। नेक्स्ट है हिंदी साहित्य का आधुनिक काल, इसके नामकरण की समस्या। अब अगर आपने यहाँ पर ये फर्स्ट प्रश्न तैयार किया है तो आपका एक आराम से ही ये वाला प्रश्न तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका आधुनिक हिंदी कविता में भारतेंदु हरिश्चंद्र के योगदान को समझा, ये बहुत अच्छा प्रश्न है, जरूर तैयार कीजिएगा। हिंदी कविता में द्विवेदी युग की, आप भारतेंदु का योगदान भी, द्विवेदी युग का भी, इन सब के योगदान तो आप तैयार कर लीजिएगा और आदिकाल और भक्ति काल को बहुत अच्छे से तैयार कीजिएगा, यहाँ से प्रश्न हमेशा बनता है। रीतिकाल कविता के वर्गीकरण, वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है इसका आपको मालूम ही है कि जो है जैसे कि रीति सिद्ध है और आपका रीतिबद्ध है, रीति मुक्त कवि हैं, तो वो ही वर्गीकरण आपको करना है रीति, रीतिकालीन कविता में। और उस वर्गीकरण किस प्रकार है, कौन कौन से उसमें कवि आते हैं, तो उसको थोड़ा स्पष्ट आप करेंगे तो आराम से आपको आठ से सात नंबर आराम से मिल जाएंगे। नेक्स्ट है प्रेमार्गी सूफी काव्य में प्रमुख कवियों की प्रवृत्तियों की व्याख्या कीजिए। बहुत अच्छा प्रश्न है, यहाँ पर आप जायसी के बारे में बता सकते हैं अच्छे से।
और भी प्रेम मार्गी के कवि हैं, उनके बारे में आप बता सकते हैं। हिंदी कृष्ण भक्ति काव्य की विशेषताएँ, ये बीए हमारे बीए की जो बीए फ़र्स्ट सेम की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पर ये प्रश्न हमने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। हिंदी साहित्य के इतिहास में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का स्थान बहुत अच्छा प्रश्न है, कर लीजिए इसको भी तैयार। अलंकार क्या है, शब्दालंकार को समझाइए। तो शब्दालंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं उसके बारे में आप बता सकते हैं, क्योंकि अलंकार के दो भेद होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। तो शब्दालंकार के बारे में जिस जोन जोन से भी अलंकार है पहले उनके बारे में बता दीजिए, डेफिनेशंस बता दीजिए बता दीजिए, एक दो उदाहरण बता दीजिए, तो आराम से आठ से नौ नंबर आपके इस वाले प्रश्न में खींचे जा सकते हैं। तो ये तो रहा आपका 301 पेपर। अब चलते हैं आपके 302 पर। अब देखिए यहाँ पर 302 पेपर हिंदी भाषा का उद्भव विकास, ये भी आपका मैं 22 का ही पेपर लेकर आई हूँ जो लास्ट जून में आया था। तो यहाँ पर प्रश्न का पैटर्न वही रहेगा, पैटर्न बताने की दोबारा ज़रूरत नहीं है। तो पहला प्रश्न यहाँ पर जा रहा है, भाषा का अर्थ समझाते हुए उद्भव विकास। बहुत इस इस वाले पेपर के जितने भी प्रश्न हैं आपको HINDI MIRROR की प्लेलिस्ट में, जितने भी मैंने हिंदी से संबंधित प्लेलिस्ट बनाई हुई है वहाँ आप जाकर चेक करिए। यहाँ से प्रश्न जितने भी हैं सारे आपको नोट्स इसके प्रोवाइड हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ ये सारे कंटेंट ऑलरेडी अपलोड हैं। चाहे आप बीए थर्ड ईयर देखिए, BA second year, BA first year, वो थोड़ा आपको प्लेलिस्ट में ढूंढने पड़ेंगे आंसर इनके, क्योंकि इसके जो है नोट्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं। और अगला है राजभाषा और राष्ट्रभाषा के अंतर को स्पष्ट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और यहाँ पर देवनागरी लिपि के बारे में ये आप बीकॉम बीकॉम की एक मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, BCom third semester HNB, वहाँ पर भी ये वाला क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो वहाँ पर भी मैंने अपलोड किए हुए हैं। देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता से आप क्या समझते हैं, देवनागरी लिपि के उद्भव और विकास का वर्णन कीजिए। ध्वनि विज्ञान क्या है, ध्वनि वर्गी के वर्गीकरण के आधार पर स्वर व्यंजन ध्वनि में अंतर स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट है वाक्य को परिभाषित करते वाक्य के प्रमुख तत्व व उसके भेदों को विस्तृत चर्चा कीजिए। अब ये पांच प्रश्न हैं, पांच प्रश्न में से आपको दो, दो से चार तो मिल ही जाएंगे प्लेलिस्ट में, बाकी आपकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है बीए वालों की, वहाँ भी आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है भाषा और बोली में क्या अंतर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अर्थ विज्ञान का अर्थ स्पष्ट कीजिए, शब्द और अर्थ के अंतर संबंध को स्पष्ट कीजिए। इस वाले पेपर में बहुत ही कम नंबर खींच पाते हैं बच्चे, लेकिन ये पेपर बहुत इजी होता है, तो आप अच्छे से तैयार कीजिए इसको। हिंदी की प्रमुख बोलियाँ, प्रमुख बोलियाँ जैसे कि आप पहले इसका पूरा वर्गीकरण कीजिएगा, जैसे पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, ठीक है। तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत ही जो बोलियाँ आती हैं वह पांच बोलियाँ आती हैं, जैसे खड़ी बोली हो गई, ब्रजभाषा हो गई, कोरवी हो गई। इस प्रकार से आप इन पांचों के बारे में थोड़ा-थोड़ा बताएंगे तो अच्छे से आठ से नौ नंबर आपके आराम से यहाँ पर मिल जाएंगे आपको।
चलिए आगे चलते हैं। क्रिया क्या होती है? क्रिया आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्रिया के कौन कौन से भेद हैं आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, ये सब बता सकते हैं। यहाँ पर रूप विज्ञान क्या है, संबंध तत्व और अर्थ तत्व में क्या अंतर है बताना है। स्वनिम और स्वरूप और संकल्पना पर विचार व्यक्त कीजिए। ये सारा भी नहीं पढ़ोगे अगर आप इसमें इसमें चार से पाँच भी आपने तैयार कर ली टॉपिक तो आपके नंबर आराम से अच्छे बन जाएंगे इसमें। नेक्स्ट है संविधान और हिंदी, संविधान और हिंदी विषय पर एक निबंध लिखिए। तो जो संविधान में हिंदी में कब कब संशोधन हुए उसके बारे में, और संविधान में हिंदी जब ली गई तो क्या पैटर्न रखा गया था कि कितने साल अंग्रेजी चलेगी, हिंदी को कब मिलेगा स्थान, तो ये सब आप इस निबंध में सारी चीज़ें बता सकते हो। नेक्स्ट है स्वर्णिम के सहायक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो ये प्रश्न भी आप तैयार कर लीजिए, क्योंकि स्वर्णिम से आप देख लीजिए रूप विज्ञान में ही ये सारा आता है, तो ये सारा आप रूप विज्ञान पढ़ लेंगे तो ये स्वर्णिम, स्वरूप ये सब आपके आराम से तैयार हो जाएंगे। तो अगर हिंदी मिरर की तरफ से और कुछ आपको हेल्प चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। बाकी आपको लाइक तो करना है, कर दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी बी एच ए एल तीन सौ दो, तीन सौ एक स्टूडेंट्स सभी के लिए आप शेयर करते हैं तो आप किसी केयर करते हैं। और आने वाली वीडियो के लिए हिंदी मिरर से अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए और साथ में शेयर और लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आपके शेयर करने से किसी की हेल्प हो सकती है। और कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी ज़रूर सेंड कीजिए।